मुंबई नासिक हाइवे पर भीशन सडक दुरुघटना में कई गाड़ियां छतिग्रस्थ हुई हैं जबकि इसमें दो लोग खायल भी हुए हैं आपको बताजी कि विमंडी के पास मुंबई नासिक हाइवे पर पिम्पिलांस फाटा के पास एक तेज रफ्तार ट्रक ने 5-6 गाड़ियों को टक्कर मार दी हैं स्वीरे ही देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना भयानक ये टक्कर रहा होगा जिसमें 5-6 गाड़ियां जो बुरी तरह से छतिग्रस्थ हुई हैं उनके हालात भी आप देख सकते हैं इसमें दो लोग घायल भी हुए हैं ऐसा बताया जा रहा है मीडिया रिपोर्स के मुताबिक लोग निर्मार विभाग द्वारा मुंबई नासिक हावे पर पिपलांस फाटा के पास जेबरा क्रॉसिंग का काम किया जा रहा था और इसी दावरान नासिक की और जाने वाली जो गाड़ियां थी वो धिमी रफतार से चल रही थी लेकिन तभी पीछे से तेज रफतार से आरहे एक ट्रेट ने पांच से छे चार पहिया गाड़ियों को टक कर मार दी इस घटना में दो लोग घायल हो गए हैं और गनीमत रही कि इस हाथसे में कोई जन्हानी नहीं हुई है फिलहाल पुलिस मौके पर पहुच गई और इस पूरे घटना की जाच कर रही है